हेलो फ्रेंट्स तो आजके इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने फार्मसिटिकल एनलिजिस के टू मास्के दा मोस्ट इंपोटेंट कोशन्स के बारे में और अगर आपने हमारे प्रिवियस वीडियो एचे पी की देखी होगी और आप एक्जाम भी देकर आये हो तो आप जानते हो कि यह वाली वीडियो हमारी इतनी जादा इंपोटेंट क्यों है तो अगर आपको कुछ उससे प्रॉफिट हुआ तो कमेंट्स करके बताओ इससे हमें यह आईडिया लगेगा कि जो हम कर रहे हैं वो ठीक है कि नहीं आए ऐसा हम आगे करें कि नहीं करें तो लोगी पता है इक स्लेवर्सल्मोस्ट नहीं है और करते भी मतलब लोग भी ऐसा नहीं कि सारा का सारा डवार्ण कंप्लीट करके पढ़ाय करते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि यहां पर यूनिट फस से लेके फिफ्ट अके जितने भी हमारे पॉसिबल बन सकते हैं व आप पहले से पढ़ चुके हो तो सब का रिवीजन हो जाएगा और एक तरह से देखा दाए तो आपको ओवर भी मिल जाता है यानकी पांचों यूनिट अगर एक तरह देखा दाए तो एनलेसिस का आपके अंदर एक भी ऐसा टॉपिक नहीं बचेगा जिसके बारे में आपको पता होगा तो अब बढ़र कर लिक्कर आ सकते हो अच्छेय आपको हर से पास तो यही रीजन है कि यह वाली वीडियो हमारी बहुत-बहुत जाएंद हो जाती है बाकी आपको पता ही है कि सेक्षय के कुशिन आते उसमें से लगबग जो हमारे इसमें लगबग आट से 9 हमारी तो आप समझ सकते हो कि 15 से उपर नमर तो आपके बड़े आराम से आई दाएंगा अगर 67 कोश्चन भी आपको मिल जाते हैं तो यह तो आपका प्रॉफिट होई गया उसके अलावा यह वाले जो कोश्चन आपको फार्मसिटिकल एनलिसिस का एक कंप्लीट निचोड मिल जाएगा और हर किसी के बारे में आपको पता होगा कि इस एनलिसिक के अंदर क्या कैसे है और पास होने के लिए भी सारे मंदब इतना मोर दैन इनफ होगा आपके लिए ठीक है बागी इंपोर्टन कोश्चन हमन चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन आपको सबसे पहले क्या करना है कि एनलिसिस की डेफिनिशन कमेंट्स में लिखना जरूर क्योंकि इससे क्या होता ना आपका रिवीजन हो जाता और आपको पक्की याद होताएगी और जो सही लिखेगा उसको हम हट बगर चलिए तो अब यहां पर हम स्टार्ट करते हैं अपनी फार्मसिटिकल एनलिसिस के कंप्लीट निचोड की वीडियो लेकिन उससे वहले हैलो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे तो मेरे नाम है अकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सॉलुशन है आपको समझा रहा हूं डेफिनिशन आपको कमेंट में लिखनी है तो मालो कोई भी हमारे पर एक सॉलुशन है और उसमें हमारे मिक्षर यान की दो या दो से ज्याला चीज़ा हमारी मिली हुई है जैसे मालो आपके पानी होता है तो क्या पानी कभी प्रफॉर है उसको Chiak Out करता है उसमें identify करता है क्यां कहों कुण सी चीज़ाüz है । और अगर कोई obsc 냄識 करते है तो सेपरेट बीकरता है तो यह सारे कहां हमारे इनलिसे यह तर्म हमारे लिए बहुत ज्याद से मतलब क्वालिट्स इनल्यसर क्वालिट्स से जानकी हमारी क् और quantitative मतलब यहां बात हो रही है हमारी quantity की अब इसको ऐसे जश्ट छोटा से एक दम पर ले के समझे लो मालो आप लोगों ने apple खाया होगा से अब मालो कि आप दो लोग कोई कहा रहा है मैंने वही चार या पांच apple खाये लेकिन कोई कहा रहा मैंने वही एक apple खाया लेकिन मैंन लेकिन quality की बात करें तो हम उसमें यह बात करते कि आपने apple खाया वह कैसा था अच्छा था बुरा था मीठा था की नहीं था कि बहुत लाल था कि नहीं था तो यह हमारी को जाती तो उसी तरह सा यहां पर जो हमारे सेंपल्स होते हैं इसमें इसके अंदर करते हैं कि कौन सा ह क्या है वहाई प्यृटायाइज करते हैं तो इसके नदर मालों हमार पास चार कम पर्जेंट हैं लेकिन अब हमको यह पता लगाना है कि यह कितने amount पर present है A भाई हमारा कितना present है B कितना present है C कितना present है तो उसकी concentration को हम जो quantitative analysis में पता लगाते हैं तो यह दोनों हमारे इसका difference हो गया ठीक है तो इसमें check the quality इसमें check the quantity अब मैं आपको यहां पर यह भी उताऊंगा लॉंग में कैसा कर जाता है तो यह जो हमारे कुशन मनता है method of एक्स्प्रेशिंग concentration यह बिल्कुल लॉंग में आता है दस नंबर में भी बहुत बार आया है पांस नंबर में भी बहुत बार आया है इस question को आप बिल्कुल भी मतलब छोड़ के मतलब आना अब इसके अंदर हमारे चार से पांच मेंतल आते हैं जो कई वार हमारे जैसे यह इंडिविज्वल भी हमारे आते हैं मतलब दो नंबर में और यह सारे मिलकर हमारे 10 में आते हैं इसलिए मैं बोला था कि यह दो बाले आपके 10 में भी help करते हैं अब अगर मैं इस question को पूरा solve कराऊंगा आपका यह 10 नमर के according हो जाएगा यह 7 के according आप बड़े आराम से लिखकर आ सकते हो तो बात करें पहले हम टम समझते मोल क्या होता है हमारा तो यहां पर अगर हम बात करें कि हम कोई भी सभिस्टांज जो इसके अंदर है उसको हम कैसे करेंगे जैसे आपके पास मैंने बुला एक पल है द किसी सभिस्टांज को मीजर करते हैं तो उसकी फंडामेंटल यूनिट है जिससे हम उसको डिनोट करते हैं अब जैसे अगर आपने पड़ा होगा तो ऐसे करके आपने यह देखा होगा ठीक है तो मोल आप समझ गए अब बात करते हैं मोलरिटी की तो इसे नमबर आप मोल्स इसको हम डिनोट करेंगे हैं हम से तो मोलरिटी इस डिफाइन एट इस दा रेशियो ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट डिवाइड इंटू बॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लिटर तो बस यह डिफिनिशन आपको समझ नहीं है अब इसको कैसे निकालते हैं फॉर्मुला यह सब सब्सक्राइब विलाब करना क्यों यहीं आपको लिखें आना है है जो इसमें क्या हुग कि जो बड़ा भाई इसमें बहुरुट पाइउ क्या अब इसमें में है जयान की एक तरह से लिक्ट वाइं है moles of solute, solute के number of moles कितने है, divided by mass of solvent यानि कि यहाँ पर हम solvent की बारे हम बात करें हैं और यहाँ पर हम solution के बारे हम बात करें हैं अब solution आप जानते हु, solution में solute plus solvent दौन私 होते हैं, लेकिन molality हम सिर्फ solvent के बारे हम बात करें हैं, जो महाराразу के हम प्रिजेंट है, तो यह यहां भी बात हमारी solution की हो रही है अब यह हमारा ग्राम एक्यूवेलेंट यहां पर हमको एक चीज निकालनी पड़ेगी तो अगर इसको हम डिनोट करें ऐसे करेंगे कि अब करते हैं अब नॉर्मेलिटी इस उकल टू ग्राम एक्यूवेलेंट ऑफ दा सॉल्यूट अपन अब यह सिंपल हमारा चार्स आता है तो यहां पर जैसे मालो मेरे पास यह न है तो हम करेंगे तो यहां पर देखा है तो यह पॉजिटिव आएं यह निगटिन है अब दोनों को हम देखेंगे तो सिर्फ हमारे पास एक प्रिजेंट है तो यहां पर अगर एक पॉजिटिव बाला चार्ज था तो हम यहां पर सिंपल एक लगा देते हैं तो अगर देखाता है तो एने उसका जो gram equivalent वेट है वो भी हमारा 40 निकल के आ रहा है तो इसी तरह अगर यहां पर कोई और होगा मालो calcium हमारा two positive हो गया तो यहां पर हमारा दो आइन हो जाएगा तो नीचे हमारा दो लग जाएगा तो इस तरह आप यहां पर इसको calculate कर सकते हैं तो नीचे volume of solution लेटर जो भी निकल के आता है तो इसके एक आद निमेरिकल वगरा आजाता है तो उसकी आप practice कर लेना यहां मैंने नहीं कराया है यहां मैंने simple आपको definition वगरा बता ही है अब यहां पर एक और आता है formality तो it is defined it is the number of gram formulation weight इधर हमारा gram equivalent weight था यहां हमारा gram formulation weight थ of solute dissolve in per liter of solution यानकि एक लीटर solution में तो formality को हम F से denote करते हैं अब gram formulation weight actual में हमारा formula weight of solute होता है यानकि मालो कोई भी हमारा solute है जैसे मैंने आपको एनियोज बताया तो एनियोज का formula का weight निकाल लो तो वही formula का weight वही हमारा 40 आ गया तो वही यहां 40 लिख देंगे नीचे हमारा volume of solution आता है का तो कि अबर नाम ही बड़े बड़े होते हैं चीज हमारे कुछ भी नहीं होती तो अगर मैं इस पूरे question को summarize करूं तो इतना आप इसको याद कर सकते हो कि Molarity, Normality and Formality में जो solution नीचे आएगा वो हमारे लीटर में आएगा और उपर हमारे number of moles change होते रहे हैं Molarity में number of moles है Normality में हमारे gram equivalent weight है और formality में हमारे gram formula weight है ठीक है बागी नीचे हमारा solution लीटर है Molarity में simple इतना क्या कि नीचे हमारा क्या था solvent केजी में था और यहाँ पर क्या था number of moles of solutes है तो इससे आप इसको याद कर सकते हैं थोड़ा सा summarize form में तो यह हमारा third question complete हो गया थोड़ा सा बढ़ा था लेकिन आप समझ गए होगे अब जैसे आपको बताए कि जो हमारा यह होता है analysis होता है general term में समझे लो कि इसमें होता क्या है तो मालो कि मैंने यहाँ पर मुझे दिया गया कि एक solution आपको बनाना है मैंने यहाँ पर एक A नाम का solution बनाया अब इस A नाम के solution को check कैसे किया जाएगा कि यह pure है कि वही क्या कमी है कैसा क्या है तो इसके लिए हमारे पास एक standard solution होता है जो हमारा एकदम pure form में होगा तो यह standard solution हम क्या करेंगे इसको compare करके हम A को निका लेंगे कि हमारा solution कैसा बना क्या बना अब इसको आप जनरल घर के एक्जाम बदर समझ सकते हो कि मालो भाई आपके ममी डेली चाय बनाती है और वो चाय बहुत बढ़िया अब किसी दिन क्या है आपको चाय बनानी है तो ज यहां पर आपके पास एक standard solution होता है जैसे आप compare करके यह पता लगाते हो कि कौन बैस्ट है जैसे हमारे आप किलास में टॉपर जैसे वही है टॉपर किसी को कितने माक्स आए तो अगर सो मैसे किसी के number आएंग तो 101 हमारा standard value है अगर किसी के 100 मैसे 100 आ रहे है तो बहुत में पता होती है यहां कि इसमें आप concentration को पता लगाते हो quantitative determination में यहां पर क्या था क्वाइंटिट्रेशन को पता लगा रहे थे तो जो हमारा standard है उसकी already हमको concentration पता होती कि उसके अंदर हमारा कोई भी जो compound है वो कितने मात्रा में present है और दूसरा क्या होता है कि हमारा highly pure होता ह यहां कि यह हमारा best solution है ऐसा अगर आपने बना दिया तो आपको कोई दिक्कत करने की बात ही नहीं है तो यह हमारा pure होता है और concentration होती है अब primary और secondary को समझो क्या होता है तो primary जो हमारा solution होता है standard solution इस solution prepared through highly pure क्योंकि इसके नंदर हमारे क्या होते है और क्या होता है क्योंके इस में प्यॉर रियैजरेंट चैमिकल्स का हम यूज करते है जिसको further हम प्यूर बनाते हैं इसी प्रॉसेस को हम इस्टंडराइसन कहते हैं जैसे घर की चाहे मालो तो आपने कहा दीगा यह कम ताफ पिर आपने इस वाली चाहे के साथ कंपेर कर दिया मालो आपने थोड़ी यहां example में लिखा है अब secondary के बारे में बात करें तो यह हमारा थोड़े सा less stable होता है और यह हमारा जो होता है वो primary standard solution की तरह बनाये दाता है अब जैसे simple मैंने बताया है हमने a solution बताया अब भई हम जो हमारा pure solution है उसको हम हर तरफ use तो नहीं कर सकते वह जो pure है वो हमारे स्सवारा प्राइमरी स्वारा बनाये चर्टे उसके साथ सथ करके हम इस वाले स्टेंडल को अब यूज करते हैं फूर्दर अपनी रियक्शन या पर ब्रैबरेटरी में अपने अप्र प्रक्टिकल वगगरा करने के लिए तो यह हमारा होता जो प्यूइंट ईसकशु थैस तो यह हमारा होता है पूरा का पूरा सीन अब फिफ्ट कोश्चन हमारा आता है कैल्कुलेट नॉर्मेलिटी फॉर हंड्रेड एमजी पर फाइफ हंड्रेड एमल एनुए सॉलूशन तो ऐसा जो हमारा निमेरकल आएगा यह आपका धिमाग खराब करी देगा क्योंकि आप लो देना लेकिन जो आपको आता हो उसको पहले बैस्ट कर लेना अच्छे थे क्योंकि वह जरूरी है क्योंकि पता चले आपको यह आता नहीं आपने इसमें टाइम लगा दिया और जो आपको चूट जाता है जैसे एच्छे बहुत बच्चे बोल रहे थे कि सार हमारा पेपर आता तो सब ता लेकिन चूट गया तो जो आपको आता है उसमें आप क्या करता है जादा टाइम दे देते हो तो उसमें भी जादा टाइम नीए इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है कि मतलब पेपर प्रिजेंटेशन टिप्स तो उस वीडियो को जाके आप देख लेन अपॉन वाल्यूम अफ सॉलीशन यह होता है हमारा तो यहां पर क्या है फर्ष्ट लिए फांड ग्राम एक्क्यूवेलेंट ऑफ और एन्युए तो एन्युए अच में हमारा यह है तो आपको पताए यह मोनो एसेटिक है यहां पर एक लेंगे तो अगर इसका हम ग्राम एक हम को करना है इस एमजी ग्राम में कनवर्ट करना है और ढूसरे नम्मर सब्सक्राइब 100 mg पर 500 NUH solution लिया है 100 mg लिया है तो बस हम पहला हमारा यहां क्या होता है का 100 mg NUH is equal to 0.1 ग्राम यहापे होगा तो जब हम इसको यहाँ पर इधर लेगा calculate करेंगे तो हमारा जाएगा gram equivalent is equal to 0.1 mg अब लोग confuse हो रहे होंगे सारी यह कहां से आ गया Aykenland 100 mg को आप gram में convert करो एक gram में कितने होते हैं 1000 mg होते हैं तो 100 mg में हमारा इसको आप calculate कर लो बाइस को अब हमको 100 mg किमारी वेल्यूं कितने लिए धी है कि जब सजोंगी में करेंगे तो कि मैं यह कर तेंगे 2 से 20 00 कर दाइंगे और वन वाई अदाये का वह वन वाई 10 को जब सॉव करेंगा तो 1 आधाएगा हमारा ग्रम में तो हमने क्या किए अब हम इसका ग्राम निकालेंगे तो हमको क्या 0.1 ग्राम है और टोटल जो हम नीचे करते हैं करेंगे तो हमारा जो अब लोग सोचे रहेंगे थाउजंड कहां से आ गया तो इसको पूरे को सॉल्फ करेंगे हमारी बैल्यू है कि 0.0050 इसको सॉल्फ करेंगे 0.005 नॉर्मेलिटी तो यह हमारा इसका अंसर आज़ा था था थोड़ा सा टिपिकल है फेर उसके बाद हमारा जतना एमजी है हमने एक घ्राम और हमने चालनी हिए वाली वैली उससी पर्मूला था तो इसके लिए हमन यहां पर फूंए और हमारा इस में दर में लिए करेंगे जो हमारे confuse ही कर देंगे आप चाहो तो खुद निकाल के देख सकते हों मैंने डाल दिया कि यहां exam में आते हैं तो आप यह न वो लो कि मैंने बताया नहीं था ठीक है तो इसको भी simple आगर देख लो क्या है कि value prepared 0.1 N NOS solution for 100 ml 100 ml में आपको 0.1 N NOS solution निकाला है 0.1 N का मनलब क्या होता है normality होता है तो normality का formula का हमारा equivalent weight upon volume of solution अब equivalent weight हमारा NOS का 40 था हमने उपर भी निकाल लिया था तो इसमें कोई acidic basic नहीं होता तो यहां पर क्या है कि for 1 N solution take 40 gram NOS यान कि हम one normality solution के लिए 40 gram NOS लेते हैं तो अगर हमको 0.1 N solution लेना है यान कि one normality था लेकिन हमको 0.1 solution लेना है तो हमको यहां पर क्या है इसका हम क्या कर देंगे half कर देंगे 10 यहां पर एक point कर देंगे तो हमारा आजाएगा 4 gram NOS in 1000 ml ठीक है अब 4 gram NOS हमारा 1000 ml में आये लेकिन हमारा question में कितना 100 ml दिया है तो अगेन हम यहां पर क्या करेंगे 10 का दोने तर मल्टिप्लाई करेंगे तो हमारा क्या दाएगा 0.4 gram आदाएगा NOS solution हम 100 ml के लिए लेंगे तो बस simple हम देखा था है एक तरह से quantity कम करते गए कैसे क्योंकि यहां पर अगर इस formula पुट करोगे तो जो normality हमारी है वो 1 थी यहां पर ठीक है तो 1 के लिए हमारा equivalent weight 40 था अब हमको क्या देगे 0.1 के लिए हम इसको 0.1 के देगे त इधर भी एक आज़के तो जहां पर क्या देगा 4 आदाएगा 1 के लिए हमारा 4 ग्राम आगे फॉर घरामारा 1000 that ng के लिए होता लेकर नमको 100 के लिए तो क्या करेंगे नटे मेजिए को का महं देगा तो इस तरह आप समझ सकते हो आप चाहो तो इसको calculate कर लेना देख लेना ह यहां पर आता है डिस्क्राइब दाफ फंडामेंटल ऑफ बॉलिमेट्रिक आनलेसे टो इस दाफ इस अ आमाउंट ऑफ सविष्टांस अब बॉल्लीम से समझ लोगी यहां पर क्या है कि क्या तो मालो हमारे पास यह है पूरा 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 फ्लास्क है अब मुझे इसकी क्य सब्सक्राइब करने है कोई भी कितना है कैसा है तो बहुत ही सिंपल हमारे यह method है अब यहां को कमेंट्स में बताना है कोई अगर कर सके करो मेरे तब रह गया था उसके बाद चलो अब आगे देखते हैं ठीक है तो यह निमेरकल आप देख सकते हो अब हमारा यहां पर टैंद question आता है define errors तो errors में आपको करना है तो पहली में आपको उता दूँ कि जो errors वाला question है यह हमारा details में बहुत बार आया हुआ है sources of error आता है minimize कैसे करेंगे error को तो इस error के बारे में आप complete details अपनी पढ़ लेना अब अगर errors को हम define करें तो it is the difference between the true and standard value and observe value अब simple आपको बताए कि म मालो कोई भी मैं यहाँ पर experiment कर रहा था मैं कोई चीज़ बना रहा था यह कुछ भी कर रहा था तो यहाँ पर हमारे पास एक पहले से answer जैसे आप लोग ने अगर math कभी solve किया हो तो वहाँ पर यहां question दिया होता है और last में आपके page के बीचे में आपका क्या दिखा होता है उसका answer की होती है उस answer की में आपके answer लिखे होते हैं तो पहले आप यहाँ calculate करोगे calculate करने के लिए मालो यहाँ answer की में आपका 40 लिखा है किसी का answer आपने calculate करके निकाला कि आपका 36 निकल रहा है ठीक है तो यह हमारा क्या है observe value जो आपने निकाली यह हमारे standard value कि यह answer हमारा ठी है तो इस सबोले जो सान सर्टहिक है उस मेंसे इस वाले जो निकला हमने आनसर है एसको जब कैसे डिफाइन कर सकते कि तो और इस्टेंडर्ड वैल्यू एंड अब इसको बिल्कुल देशी लेने गए या कुछ भी आपने सौ रुपए का सामान खरीदा आप ठैले में भरके ले आए सब्जी घर आके आप देख रहे हो कि आपके रुपए तो पुरे सौ चलेगा लेकिन जो सामान को आप कैल्कुलेट कर रहे तो पुरा सौ का नहीं है वो पिच्छी आनुमें नब्बह ऐसा निकल रहा है तो जो पांच रुपए का आपका डिफरेंस आ रहा है वो एक तरह से आपका एरर होताएगा तो यही हमारा एरर हो गया ठीक है डीटेल में आप लोग पर मारे पास पांच वैल्यू है अब मुझे पता है कि यहां पर जो ट्रू वैल्यू है जानकि जो एक्च्छल में स्टेंडर्ड वैल्यू तो जैसे मैंने आंसर की वाला आपको एक्स्परिमेंट कर रहा हूं तो मेरी वैल्यू यह निकल के आ रहेंगे 0.3 0.4 0.6 0.45 तो यहां पर जो एक्यूरेसी होती है वह हमारी वह वैल्यू होती है कि वह हमारी ट्रू वैल्यू से कितनी ज्यादा कनेक्ट है कितनी ज्यादा पास है तो यहां पर अगर देखाए तो 0.5 के सबसे पास कौन से 0.45 है तो यह एक्च्छल में हमारी क्या हो जाएगी एक्यूरेसी हुआ है कि पूरे data की हमारे यह accuracy यहां पर है यह पूरे data की तो यह हमारे accuracy होते है कि कोई चीज हमारे किसी भी data के कितने पास है true value के precision क्या होता है कि it is a degree of closeness of a measurement with each other यहां पर क्या है कि मालूम मेरे पास यह 5-6 value मैंने निकाली तो अगर यहां पर आप देखोगे तो accuracy की according हमारे यह 0.45 इसके साथ सबसे ज़्यादा पास है तो accuracy यह हो जाएगी लेकिन वैसे अगर हम देखें precision में तो 0.4 और 0.4 यह हमारा तीन बार आया है तो actual में हमारी जहां पर precision हो जाएगी वह हमारी हो जाएगी 0.4 की यह value बार बार आ रही है तो हो सकता है कि वह हमारा 0.5 नहों के 0.4 हमारा correct answer हो तो इसी लिए हम precision को जहां बोलते हैं कि यह degree of closeness होते है with each other जो measurements हमारी निकले है अब significant figures के कुछ rules आते हैं वो भी आप पढ़ लेना साथ एक आज बार पांस नमबर या साथ में आते हैं rules to return the significant figure क्या कैसे है तो इसको आप देख लेने ठीक है तो इसके example जैसे माले limit test तो limit test को आपको define करना है तो these are the qualitative and semi qualitative test design to identify and control the impurity which is like present इतना सभिस्टांस और solution अब जैसे मैंने आपको यहां simple बताया कि यह limit test जो हमारा होता है वो qualitative और semi qualitative जानकि overall देखाता है तो हमारी जो मालू यह हमने एक हमारा standard solution है और solution मैंने यहां पर बनाया है तो इस solution की quality को ही overall check करते है इस limit test के अंदर कि हमने solution बनाया वोगारा कितना best है तो हमारा प्यूरce यहां कैसे बनाये है थो आपको पताया कि जैसे हमारे स्टेंडर सॉल्यूशन है गन्दड़। ओती अगर से गंदगी मिल जाएगी तो पानी जो किलियर होता है ज्यानि कि उसमें आपताह कुして जहांद कि यहां पर sixteen हंना तयार किया जिसमें地踅 कर सकते हैं तो उसको नेकाול करेंगे संदर के साथ amplify करतेयों का तो समझे हो कि हमारा यह solution best है एकदम best है इसके जितना भी यह तो मारत ठीक ठाग है मतलब अच्छा और इससे ज्यादा टैस यह एक जादा जादा है इसलिएस्ट यह जी जादा एक जादा चेक करतें कैसे को कारगा कर देते हैं अब अगर बिलकुल ही कम आती है तो हमारा वो टेस्ट सॉलीशन वारे इस्टेंडर के जैसे बढ़िया बन जाता है तो इसके एक्जामपल हमारी लिमिट टेस्ट आफ क्लोराइड है अर्सेनिक है अब आपको पहले बिता दूँ कि जो हमारा आर्सेनिक वाला लिमिट टेस्ट है वह हमारे लिए बहुत बहुत इंपोटन्ट है एक्जाम में हमारा आजाता है इनौर्गनिक में हमारा बैसे मोस्टली टाम आजाता है यहां पर हमारी डेफिनिशन वगराई आ सकती है तो यह चीज कर चुके हैं तो यूनिट सेकेंड का पहला हमारा क्या है कि एसट और बेस आपको डिफाइन करने है आर्यानियस तो अकॉर्डिंग क्या है कि अगर कोई हमारा ऐसा सभिष्टांस है जो हमारा एच पॉजिटिव आइन को रिलीस कर रहा है तो वह हमारा क्या हो जाएगा एक पानी को तो रहें जांगे इसका ब्रेक्टाउन होताँ है तो इसका ब्रेकडाउन होता है सब्सक्राइब कराएंगे यह हमारा सब्सक्राइब हो जाएगा और कोई रियक्षिन हमको मिल रहा है तो यहां पर हमको एक तरह से मिल गया तो यह हमारा और यहां अगर देखो तो यहां पर यहां पर एक मिल रहा हमारा बेस हो जाएगा तो यह हमारे एक एक इंडिकेटर यहां कि टाइशन पर है तो यह एक च्छल में क्या करेंगे कोई तो यहां इंडिकेटर करें तो इसमें एक हमारा बेस होता दोनों आपस में रियक्षिन तो यह थे उसमें पहचानेंगे कैसे कि वह रियक्षिन हमारे कंप्लीट हो रही है उसी के लिए हम इस indicator का यूज करते हैं, indicator का मदलब क्या होदा है, indicate करना, तो यह हमारा क्या करेगा, जैसे हमारे यह change हो रहे हैं, यह दोनों वापस मिक्स हो रहे हैं, जैसे हमारा end point आएगा, कि वह reaction complete होने वाली है, acid waste indicator हमारे color को change कर देंगे और हमको पता लग जाएगा कि वो reaction हमारी complete हो चुगी है तो these are used in the titration to identify the end point of acid waste reaction acid waste reaction में यह हमारा end point की तरह काम करेगा color change करके तो example हमारा litmus paper हो गया, इसमें litmus paper का हमें यूज कर सकते है या सबसे best और universal में हमारा आता है phenophthalene जो phenophthalene हमारा है यह बहुत बहुत जादा हमारा यूज होता है आप लोगों से अब तक किया भी होगा, तो phenophthalene के बारे में आप example डाल सकते हो acid waste indicator में यूज किया जाता है, 15 हमारा आता है what is the role of indicator in titration, तो titration में हमारा indicator का role क्या होता है यह हमारे सारे indicator के बारे में बात हो रही है, तो indicator हमारा play a very important role in titration titration बहुत important role play करता है, अब they basically used to find out the end point of any reaction यानि कि जो मैंने आपको बताया है कि कोई भी हमारी titration हो रही तो आपने देखा होगा कि जैसे यह reaction हमारी चल दोई तो यहाँ पर एकदम color change कर देगा और जैसे हमारा color change होता हम यहाँ पर view rate को रोग देते हैं और view rate में कितना हमने अपना use कर दिया solution उसकी concentration को हम लिख लेते हैं यह phenophthalene हो गया यह methyl orange हो गया यह हमारे कुछ इंडिकेटर हो गया 16 question हमारा आता है how phenophthalene behave in acidic and basic medium तो phenophthalene हमारे एक universal इंडिकेटर है जो हमारा हर तरफ यूज़ करते हैं तो acidic medium में अगर हम यूज़ करें और basic medium में यूज़ करें तो यह क्या काम करता है तो देखाता है overall तो phenophthalene हमारा colorless beak acid सभिष्चान से था है जो एज़ा इंडिकेटर हम यूज़ करते हैं end point find out करने के लिए अब acidic medium में यह हमारा क्या करेंगा कि यह colorless turn कर देता है मालो कोई भी solution है वह acidic है तो acidic होगा तो इसका जो भी color होगा वह एकदम colorless जैसे हम इसको डालेंगे colorless हो जाएगा end point आते ही लेकिन जो basic medium है तो उसमें क्या होगा कि जो हमारा solution है वह pink color में हमारा convert हो जाएगा अब यह कैसे होता है इसके अंदर reaction थी मैंने जश्ट आपको बता दिया दो नमर के according तो acidic medium में colorless हो जाता है basic medium में हमारा phenophthalene pink color का हो जाता है अब 17 हमारा question आता है what is non-aquest iteration तो देखो आपको बताऊगा दो तरह की titration हमारे होते एक aqos एक non-aqos aqos का मतलब simple क्या होता है aqos का मतलब होता है पानी या water तो non-aqos का मतलब क्या होता है non-aqos का मतलब होता है other than water यानकि उसमें water का use नहीं करेंगे इसको define करें कि it is a type of titration यह हमारा titration का type है in which analyte सभिस्टान्द is dissolved in a solvent other than water यानकि जो analyte हमारा solute है तो solute को जो हम डाल रहे है इंडिजॉल्ब करें वह हम solvent में करते हैं तो जो solvent होगा वहमारा पानी नहीं होगा water के अलावा कोई हो सकता है क्योंकि non-aqos की बात हो रही है तो non-aqos हमारा क्या है पानी नहीं होगा इसमें हमारे क्या होज़ाएगा solvent हमारे या तो बेंजीन सब्सक्राइब या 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 य इंदिकेटर에서 नहींगेए तो ये हमारा क्या गरता है अलग-अलग कंडिसन में सब के लिए हमेено का मतलब ही होता है सदा बाहर या या ह restrict हर एक हमयानगी हर एक हरकर एक्ष्म मैं हम इसको यूज कर सकते और हम हमारे कुछ इंडिकेटर है मैंने आपको पहली बताता है तो यह हमारे इंडिकेटर जो यूनिवर्सल इंडिकेटर में आता है बस क्या कि it is a mixture of different different types of indicator that is so the different color and that's used in any solution तो यह लाइन भी आप चाहो एड कर सकते हो दो नमर के लिखकर आप लोग तो इस डिफाइन डिट इस डिटा निगेटिव लॉगरिथ्म अफ पॉजिटिव बाइन अब कमेंट्स में आपको चलो डेफिनिशन नहीं लेकिन फॉल फॉर्म नहीं लेकिन यह लिखिये बताना है कि जो हमारा पी एच है इसकी एक रेंज होती है लेकि हमारी फॉर्टीन तक तो किस रेंज में यह होता है किस रेंज में बेसिक होता जीरो से सब्सेबंग तो कहां एक है नूट्रल है यह चीज़ आपको क्या करनें कमेंट्स में लिख्के बतानी है अभी शाओ फटाफट लिख्के आओ बाकि इसको हम और डिफाइन कैसे तो इसमें हमारे solvent के बारे में बात हो रही है protogenic and photogenic solvents हमारे क्या कैसे होते हैं वैसे आप लोग ने ये फॉन यूज किया होता है मैं आज भी गरता हूं तो प्रोटोजेनिक solvents के बारे में अगर बात करें तो these are more acidic solvents and have ability to generate protein यान कि यह non-equos उसके अंदर यह हमारे types में आता है और यह question हमारे details में आता है मैं आपको अभी बता रहा हूं कि what the uses of solvent या write the types of solvent used in non-equos titration तो यह वाला question है कि non-equos titration में कौन-कौन से solvents use के जाते हैं 4-5 तरीके होते हैं मारे यह वाली होते हैं मैंने 2 को यहां define किया है चारों को आप अच्छे से बढ़ लेना details में हमारा आज आता है ठीक है तो यहां पर अगर हम प्रोटो जैनिक और प्रोटो फिलिक को यूज करें तो प्रोटो जैनिक मतलब क्या यहां पर proton वर्ड आप क्या समझा प्रोटोन जैनिक मतलब generate करना एक तरह से देखो नाम से आ हमारा acetic acid या फिर S2O4 हो गया अब प्रोटो फिलिक के बारें बात करें तो प्रोटो फिलिक प्रोटोन यहां पर एक तरह से क्या है फिलिक मतलब होता है लविंग तो जब कोई चीज हमारी प्यार करते है तो ऑसेप्ट कर रहे हैं तो यह मांगेगी प्रोटोन को तो वहीं लिक्विड अमोनिया दाता है अब यहाँ पर हमस्ट करेंगे वाटेज लेवलिंग एंड डिफ्रेसियटिंग टो यह वाले एफेक्ट पर मेरे वाले लेवलिंग लेवलिंग बूलते हैं कि यहां पर कि सीब acid को water के अंदर dissolve करें तो वो अगर हमारा completely dissolve हो जाता तो यह चीज़ हमारी leveling solvent या leveling effect कहलाती है example जैसे scl को अगर हम पानी के साथ dissolve करें तो s3o positive और cl negative इसमें यह हमारा convert हो जाता है और यह completely हमारा done हो चुका है ठीक है और यह हमारा हो गया बागी s3o को हम क्या बोलते है s2 हमारा पानी हो गया लेकिन s3o water हमारा क्या है इसको क्या बोलेंगे या आप comment में लिखे बताओ अब यहां पर एक और आता है leveling आप समझेगे कि एसट को पानी के साथ हमारे यहां पर आपको यह साइन दिख रहा होगा मतलब क्या यह पार्टियली हुआ है इस वाली कंडिशन में जा सकता है इसलिए दौनों साइन में यहां लगा रखे हैं तो जो अगर आप नाम से समझेगे न्यूट्रालाइजेशन मतलब क्या है न्यूट्राल हो रही है कोई जहां पर तो न्यूट्रल होने का मतलब क्या है कि इस दौनों एक दूसरे को क्या करेंगे इफेक्ट को कम करेंगे तो जब यह हमारे एक दूसरा रियक करते हैं तो इसलिए हम न्यूट्रलाइजेशन बोलते हैं अब साथ में इसके थोड़ा सा मैं आपको एक्सटारी समझा रहा हूं जिससे आपके लॉप करें और हमारा में तो आपका कोई क्रिवीजन है टूमास पर इस तरह का आपको एक ग्राब बनाना है अब इसमें चार कंडिशन है सबसे पहली कंडिशन समझो इस ट्रॉंग एसेड एंड इस ट्रॉंग बेस वाली तो यह ब्लू लाइन आपको दिख रही है यह हमारा सीधर लाइन है तो यहां से ब्लू लाइन चलेगी हमारे इधर मीज़ता है और एसी जा रही है तो यह जो हमारा करव बना है इस स्कुनग एसेडिन यहां करते है तो यह वाली लाइन यह जा रहिए तो यह स्टोञ एसेड एंड चाहिए अब हम जो आपने बीक एसट को यूज करेंगे तो यह रेड कलर का आपको यह वाला मारा और यह पर आपको चीजा है इसमें इसमें बीक है हमारा तो फेंसल से बन पाएगा अब हमारा 23 question आता differentiate between acid metric and alkalimetry titration तो देखो acid metric नाम से समझे जहां acid के बारे में बात हो रही है और alkalimetry alkalimetry कमिश्टान को हम base बोलते हैं तो basic और acidic दोनों के बारे में बात हो रही है तो पहले acid metric को समझे तो it is a specialized analytical technique used to determine the strength of an acid यानकि acid metric हमारे क्या है इसमें हम strength acid की बता कर रहे हैं तो इस तो डिटर्माइन दा strength of acid सभी हमारा से मगर alkalimetry के बारे में बात करें तो इस या तो कोई base के बारे में या पर alkaline compound के बारे में बात कर रहे हैं तो बैस एक और basic दोनों के बारे में आप समझ रहे हो acid metric metric strength as alkalimetry में बेस की तो बैस से तो दो नमर के according एक एक आपने definition लिख दे एक एक नमर का हो गया तो यहां पर acid metric में देखा दाए एक तरह से हम जो हमारा बेस है basic जो compound है उसकी concentration को हम पता लगा रहे हैं कैसे पता लगा रहे हैं तो यहां पर हमारा जो acid होगा एक standard acid उसकी non concentration वाला हम acid लेते हैं उसके बाद एक हम बेस लेते हैं जिसकी अन्नोन concentration है और एक indicator लेंगे और reaction करवा देते हैं और हमको यहां पर जो concentration हो जाती है unknown concentration वाले base की सेम हम यहां पर इसका उल्टा करते हैं कि यहां पर हम क्या कर रहे हैं standard base लेते हैं जिसकी को पता हो और एक अश्य लेते हैं जिसकी अन्नों कराएंगे इंडि पर इंडिकेटर और हमको यहाँ पर जो है एसट की पता लग जाती है तो इस तरह मंदानों का यूज करते हैं मतलब एसडि में हमारा एसट राजा और यहां एकली में यहां लगा हुआ यहां करते हैं एक हमारा होता है जिसकी पता होती है और एक ऐसा होता है जिसकी हमको नहीं पता होती है कोई भी प्रसफिटरेशन कराते हैं कोई भी मैसर कोई भी और मैसरी कीन। है लगा है अब हम बोसी कोई हा एंड प força को बता सकते हैं आप यहां पर यहां पर यहों सब्सक्राद तो ईहां शारी सयह हमारी यूनिट भी कोह से हो चुकी है आप बात करते हैं Чई कि दूरangen में टोर यह हमारे कि एक हो कोई ससृ आथा है तो मैंने उसे वीडियो में अविह यहां पर हम क्या करते हैं तो यहां पर हम क्या करते हैं दीरे-दीरे जो हमारा सिल्वर नाइट्रेट है उस नाइट्रेट सॉल्यूशन से हमारा प्रेसिपिटेट बनने लगते हैं सिल्वर क्लोराइड आयन के यहां पर हम जब यहां पर प्रेसिपिटेट हमारे सिल्वर क्लोराइड के फॉर्म हो दाते हैं यहां पर इंडिकेटर आपको पता इंडिकेट कर देगा और यहीं हमारे डिनोट करेंगे कि रियक्षन हमारी कंप्लीट हो चुकी है तो इस तरह से हमारे ये प्रिंसिपल मोर मैंतड है कि सबसे पहले इसमें क्लोराइड आइन कॉम सिल्वर नाइट्रेट के साथ यहां पर फॉर्म कराते हैं हमारे पीविटी फॉर्म हो जा है तो जो एजी सील के हमारे बन गए तो इसका जो एजी वाला कंपार्ण है वह हमारा इस क्रोमेट के साथ रियक्ष करेगा देन हमारे रेड ब्राउंस में कोई बात ही नहीं आपर अब यहां पर 26 आता है वाट इस मोडिफाइड बोलाइड में पढ़ा होना चाहिए और ब बात है तो पहले आप बोलाइड वाला चेट पढ़ो देना मोड आप खुद बढ़ो ठीक है खोद आपको करना है और अगर कोई ऐसा महान बंदा है बहुत महान आत्मा जिसको पता है कि मोडिफाइड बोलाइड में तर क्या होता है तो कमेंट्स में फटावर लिको देखत समझ जा रहा है कि it is a substance that change color when it went to the metal line solution अब मालो कोई भी हमारा solution है और उसके अंदरा में अब यहां पर यह कलरफुल है और यह हमारा ब्लू कलर में हो जाएगा और एमजी हमारे क्या है मैटल है हमारा तो इसके बारे में आप देख सकते हो साइद कभी लॉंग में भी आया होगा अब यहां आता है भी हमारा solution है उसमें महारे मेटल के आइन है जो भहो सारे हमारे हैं तो उनको determine करने के लिए कि कौन साइन प्रिजेंट है कैसे प्रिजेंट है उसी के लिए हम इस complexometric titration का यूज करते हैं और इसी complexometric titration के अंदर हमारे जो metal line indicator है उनका हम यहाँ पर यूज कर रहे होते हैं तो अगर reaction में सिंपल आपको बताऊं मालो कोई भी हमारे एक अनलाइट है या मैटल आइन है उसको हम चिलेटिंग एजेंट के साथ रियक करा रहे हैं और बीच में यहाँ पर इंडिकेटर का यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मैटल चिलेट कॉंपलेक्स फॉर्म होदाएगा और यही कॉंपलेक्स हमारे कॉंपलेक्स होगा जिसने हमको पता लगेगा रियक्सन कंपलीट हो चुकी है और क्या कैसे पंडा है और बीच में हमने मैटल आइन का इंडिकेटर भी यूज किया तो यह दोनों एक तरफ देखाता है इसलिए मैं बोलता हूं कि यह फाइब सेवन माक्स मैं इसलिए चला पहले समझों तो मालो यहां पर की घंचा द्रल ऑनपलेडेंट का उन पर क्रूलत है क्लेंट Sapk क कर दो करते हैं तो हम यहां पर यूज करते हैं मासकिंगे देन कारेगा वह इन दोनों के पर डाकर या बना गर आगा इसको mask कर देगा mask मतलब कैद कर देगा बंद कर देगा तो अब क्या होगा कि ये जो पूरी reaction होगी हमारे solid यह हमारा पूरा mixture है और यह reaction होगी उसमें सिर्फ हमारे जो complex है हो हमारे calcium के साथ बनेगा हमारे copper और cadium का use नहीं होगा तो यही हमारे masking agents होते हैं कि these are those which are used to mask the ions in a mixture of ions यान कि यह हमारे mask of ions को करते हैं इस वी वांट एनी particular अगर मैं सिर्फ कोई एनी particular निकॉम्लेक्ट चाहिए तो जैसे example के लिए हमारे KCN है तो KCN क्या करेगा इस दोनों को mask कर देगा और masking agents मतलब इसी को बोलते हैं इन दोनों को मास्क कर देगा और हमको सिर्फ जो है calcium EDTA का मिल जाएगा अब आपसे वह comments में कि सब्सक्राइब को नाम क्या बोलते हैं मतलब इसकी फुल form क्या है क्या क्या बोलते है के से तो पूटिश्यम हो गया comments में लिखके अब डी masking agents के बारे मात करें तो इसी masking agents को हटाने के लिए इस effect को हटाने के लिए हम डी masking agents का यूज करते हैं डी मतलब होता है delete करना masking agents को तो वह हमारा masking agents को और इसके बाद जो हमारा इस वाली reaction में क्या करेंगे involve हो जाएंगे तो एक्जांपल जैसे हमारा formally height है तो अगर हमको इन दौन में यह केडियम वाला भी चाहिए था तो हम क्या करेंगे formally height का यहां पर यूज करेंगे formally height इस केडियम को free कर देगा और हमारा जैन यहां पर होगा केडियम और यह हमारा EDTA यह भी हमारे complex form हो जाएगा अब 30 हमारा कोश्चन आता है डिफाइन प्रिंसिपल ऑफ ग्रेवी मैटरी आनलिसे तो यह को फंडा है पूरा वह बहुत इंपोर्टेंट है एक्जाम में प्रेसिपिटेशन रियक्शन विच कैन वी इजली वेट एंड क्वाइट वालब सिंपल यहां पर क्या है कि मालो हमारे पास कोई भी इसमें हमें को क्या सकते हैं उनको एजली बेट कर सकें और क्वाइनट कर सकें और क्याने कि हम आप होग्या अब छी वार मत चृप्स होते हैं उनहीं को कई वहार हम दो पर पूस लेते हैं जैसे एक्जांबल के लिए डिफाइंड डाइजेशन या इसको हम जो है औस्वाल रेपिनिंग भी बोलते हैं तो इसमें क्या होता है जैसे मालोब मैंने आपको प्रेश्वों होगी तो उसमें हम क्या करते हैं जो प्रेसिपिटेट है उसको हम मदर लेकर मदर लेकर क्या होता है? जो हमारा source of पूरा का पूरा मालो, यह हमारा एक पूरा का मेन solution है. इससी solution हम क्या कर रहेे? अपने PPT को generate कर रहे हैं. तो जब हमारे इसमें PPT generate होता है, तरह रहते हैं, फ्रैसिपिट यह पूरणे को PPT बोलते हैं. पर चोटे चोटे वाले पार्ट भी होते हैं और यह में प्रणेट हो रहा है तो इसमें क्या होगा कि जब इसको बॉइल फॉम में करेंगे तो इसमाल वाले हमारे पीपीट हैं और बढ़ा बनने लगेगा और हमको क्या चाहिए पूरी बीमेटल में हम करी करा हैं तो जो वाकी इदर का सॉल्यूशन था उसमें जो इदर बेकरे बढ़े पार्ट हल रहा और इसमें तो इसको बहुत अच्छे और प्यूरी वाले फॉर्म है और इसलीकों जो और स्वाल्ट रिपनिंग भी बोलते हैं एक्जाम में यह आ सकता है आप इसको चैसे देख सकते हो ठीक है तो डेफिनेशन आप यहाँ पर लिखे आता ना अब थर्डी डिकोशन आता है डिफाइन को प्रेसिपिटेशन एंड पोस्ट प्रेसिपिटेशन तो इसमें क्या होत हमारे निकालेंगे59 प्रेसिपिटेशन और स्ट अब कुष्द के प्रेसिपिटेशन का निकालते हैं BBQ प्रेसिटेशचंग यहां प्रमाुरी को बहर निकलते बाहर को इसे लिए इसको को मिल दाएक है दुपतना होगी quotidians लुक्राट एकि यह प्रेसिपिटेशन हो फिली प्रियू झायाओ of undesirable compound occurs after formation of desirable compound अब इसमें मैंने आपको बताया कि मालो यह वाले जो हमारी यह हमारी डिजाइड है जो हमको चाहिए और हमने बनाई लेकिन पोस्ट precipitation में क्या होता है कि यहां पर जो हमारी अलग जो होती है न वह इनके ऊपर जाके नहीं लगती है वह क्या होती है कि वह अपना एक सरी प्रीपिटेट अलग जन्रेट कर लेती क्यासे करती हैं कीसे करती है तो आपको बता कि हम इसमें प्रीइड बनाने के लिए जैंट का उसके बाद में जो impurity थी वो अपना अलग से पूरा पीपीटी जनरेट कर लेती हैं तो यह मारा पोस्ट अब इसको हम क्या करते हैं तो उसकी ड्राइंग करने के लिए जब हम तेंपरेचर ट्वैंटी डिग्री से कम रखते हैं यान कि जब हमारा टैम्परेचर बिलोग इसको हम इसको इनिशल ड्राइंग बोलते हैं अब जब 25 डिग्री से लेके 120 डिग्री से तक उसको ड्राइंक कर वाते हैं तो वह कंडिसेण हमारी इग्डिशन क्यलाती है से लेगे 120 डिग्री तक उस वाले पीपीटी को अपने सुखाते हैं अब ऐसा इसलिए करते हैं कि जो मारे पीपीटी उस में से एकदम वो ड्राइफ में आता है वाटर मॉइस्टेर एकदम चले जाए और वह हम एक्चिन में वे कर सकते हैं अगर आपने कभी लैप बगरा में तो मैंने यहां थोड़ा लिख दिया कि अगर कभी 5 में आज आए आप अच्छे से लिखके आदा हो तो सिंबल दो के अकॉर्डिंग तो आप यहां तक भी लिखके आता क्यों आपका चल जाएगा तो सिंबल क्या है इसको क्या करते हैं हम एक साथ डियक्सन कराते हैं और हम अब यहां पर हम सेकेक निषेप में क्या करते हैं कि जो हमारे अउर्य के साथ कुछ राते हैं क्या है देखो यहां पर यहां हमने और स्टोडियम क्या है हमारा सोडियूम नाइट्राईट यहां बॉलते हैं तो यहіє हमारा नैजोनियम साल्ट में चाहिए और सात में इसमें क्या होता है री येक्सिट के था जीरो से पांच डिशेल wine कि ठंडे में इसको करते हैं और जो हमारे इसमें इंडिकेटर ह Binप अभर इसका किया इंभाई पेश्ट में यहां पर यूजज pale यहां पर 25 पोश्चन आता है, Define Redox Titration, एक तरह से हमारी यहां पर Unit 4 यहां पर स्टार्ट हो चुकी है, आब इसके बारे में बात करनें to Redox Titration are those which involvement oxidation and reduction, मतलब Redox मतलब देखो Reduction plus Oxidation, तो यहां पर दो Reaction का involvement होता है, तो Redox Reaction हमारी वह है, जिसमें तो हम आक्सिद्टेशन और रिड़क्स ताइट्रेशन इसां तो यान कि जो डिड़क्स ताइट्रेशन का समय को सब्सक्ती है किसकी मतलत से धीड़क्स रियक्सिन के बीचमने है और जो हमारी टाइटन के बीज में होते हैं लिए लेकिन दूसरा होता है गें आप अगर आप देखो कि यहां पर आप करते हैं एक बार इस रियक्षन को आप क्रोस चेक कर लेना अगर कुछ गड़बर हो तो कमेंट्स बहुता आपको पहली बता दो यह कुश्चन ने बहुत टाइम लिया और यह थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है क्योंकि यह जो कुश्चन है यह लॉंग में हमारा मोस्ट ली टा अब यह थोड़ा कंफ्यूजिंग इसलिए क्योंकि इसमें दौनों ही चीज़ हमारी यूज करते हैं और और यह करके बहुत कंफ्यूजिंग है तो इसको आप क्या करोगे लॉंग में अच्छे से जाके देख लेना ठीक है अगर आपको आई जाता कुछ भी ना है तो यह से लिख्या दाना कि जो आयोडायिट कि आयोडायोडायट से यहाँ बनाते हैं तो यहां रहा यहां दोनों की रिक्सन आप अच्छी याद कर लेना अब 37 चैसरा मारा कुषिटाइजिंग बारे में आपको बताना है तो यह वह तो इसन हमारे सबस्टांस है जो हमारे इंगौ करेंगे। य हमारे एन को करेंगे। अब इक्जांपल के लिए देखात आ तो आईडिशन deliver करें गया अगर हम औक सीज़न को एड कर रहे हैं तो बाकी बचा कि हमारा है दो सभिष्ठांथ हमारे मेन होते हैं यहां पर फंडा सेंपल क्या हो रहा है कि अगर हम ऑक्सीडेशन की बात करें तो अगर हम को अगर है तो इससका उल्टा करना है हमको निकाल देना अब यह दो कर्णिशन होगी कि आपने पहले में अक्सीजन को एड किया है यहां पर प्लस ऑकशीडन और मायनस आपने हाइडोजन कर दिया सिंपल है अब इसका इसका उल्टा कर दो रिड्यूजिंग में कि य अब यह हमारा डाइक्रोमेट यहां पर पूरा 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 होजाता है तो यह हमारा एसेटिक मीडियम में ही रियक्षन हमारी टेक प्लेस लेती है करते हैं और इसके अंदर हमको डाइक्रोमेट वाले आइन फर्म होजाते हैं तो जो हमारा इसको अश्चार्च के अपेश्ट काम करता है अब इसका भी कई के मेकेनिम जाता था कि कैसे हम इसको यूज करते हैं तो बैसे तो इसकी रियक्शन वगएरा होती है तो मैंने जादा नहीं लिखी है आप करनेने में में के यूज करते हैं अब किस वाली रियक्शन मेंγा और यह पीं यांनरी पेस्ट को और होते हैं तो या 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 डिक्षक लेखने रेक्शन वान deny नने ब्लू कलर में ब्लू कलर अब यह salah करें या आप लिग कर दोगा या आप देखको साथ scripture लिखे से नेट वगरा से तो यह आप समझ गए अब हमारे पास 40 से 40 अपने तो अब जो हमारे को चालिस से 10 कोशन और पहला यहां पर आता है और क्या चीज़ होता है इसमें होता है जिसको हमें जिसको हम पोटे ते उसी तरह हम सरी मेटरी में अपने एक सेरिक आइन को एज़ा उक्सिडाइजिंग एजन्स यूज़ करते हैं और यह हमारा बहुत जादा इस्ट्रोंग उक्सिडाइजिंग एजन्स होता है और बस यह बाकी इसका यह लिख दिना ऐसे कि जो सेरिक आइन हमारा सी फॉर पॉस्टेफ प्लस एफीटू करे और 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 यह बात करें दीज आर्टा फिजियो केमिकल मेथड ऑफ एनलिसे हम यह एक मैथड़ है इन विच डिईल विद अलेक्ट्रिकल क्वाइंटिटी और प्रॉपर्ट्टी ऑफ सबिस्टांट टू एनलाइस क्वाइलिटेटिटिटिव और इसकी क्वाइंट मैथड़ कर सकते हैं एकजामपल में हैं हमारा पोटेंजियो मैठरी हो गया यहां नस्ट क्습 आ सकता है इ市में लेक्ट्रिक रॉफ्टाशंटर गेंवेश करतें तो अजाए हमारी ग्जामपल और डेक्डल तो हमारी इक्वेशन है इसको हमें मैतमेटिकल एक मोडल में मलब प्रपोज किया गया था जर्मन कैमिस्ट वाल्टर हर्मन नश्ट के दौरा इसलिए इसका नाम नश्ट का गया है तो बाई यूजिंग स्टेंडर्ड इलेक्टर पोटेंशियल जो हमारा आपने देखा होगा इसके द्वारा एंड़ टेंपरेटर अप सेल के दौरा हम यहाँ पर हाफ सेल पोटेंशियल को कैल्कुलेट कर सकते हाफ सेल को कैलेक्वेशन बोलते हैं कुछ नहीं करना आपको बच इसका रट्टा लगा देना है इसको यहां पर लिखके आदा हो कि आपकी सारी कहानी इस आप इसमें वेर क्या कैसे वह साइद मैंने यहां लिखे नहीं तो आप उस चीज़ को यहां पर लिखके देख सकते हो तो यह हमारी होगी नश्ट एक्वेशन के बारे में यहां देख लेना अब यहां 43 आता राइट ए इलकॉविक एक्वेशन यह भी हमारी टू मार्स में कई बार आती है तो इसमें यह पूरी एक्वेशन है तो जो इलकॉविक एक्वेशन है गिप दा रिलेशन से बिट्वीन दा डिफ्यूजन करें जो मारे एक डिफ्यूजन करें और इंड कंसें और इसका यहां पर आइड आपको दिखी रहा होगा तो यह थोड़ी सी टिपिकल है तो इसको आप याद कर लें रट्टा लगा ले लिख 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 लें ठीक एक्जाम में यह हमारी आज आती है तो आइड हमारे डिफ्यूजन करेंट हो गया एन फॉर हो गया हमारा नमर ओफ एलेक्ट्रिकरिटी रिक्वाइर कितनी हमें इ टाम उगा दो ऑब मर्करी में उसमेंडी तो इसका अब रट्टा लगाव क्योंकियोगी याद्ल क्या grounding करना इसका रट्टा लगार का कही वारी ये मारी धूर में अजांगे इसको करते हैं उते हैं आप चैल सिम्संक्र मावरे इसे क्रोम ब्लेक टी है इसको आप अच्छे से याद कर लेना यह हमारा इसमें यूज कर सकते हैं तो यह हमारे पी एम इंडिकेटर हो गए हमारे फिर हमारे कोशन मनता है 45 वहारा आता है वाट इदा रिलेशन दे बिट्विन पी एज एंड पोटेंशियल तो बैसे यह कोशन हमार है इसकी पोटेंशियल कितनी है पावर कितनी है इनर्जी कितनी है उसी को डिनोट करता तो यह हमारा इसका रिलेशन हो जाएगा पी एज पोटेंशियल का और ज्यादा अगर छोटा लगे तो पीएज की आप यहां इस तरह से डेपनी फॉल फॉर्म लेवान लिखके आता ह है कि इसलिए हमारे कि पोटेंशियल यांगी पावर को यह बताता है एंदर तो यही हमारा होता है अब सब्सक्राइब कोहर लग तो इस लोग के बारे में क्या कैसा है तो सिंपल जैसे एक डिलूशन मतलब पानी बगर है जो मिलाते है वह दा मोलर कंडेक्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रोलाइट यानिकि जैसे कोई भी हम जो सॉलुशन करते हैं उसमें यहां पने पानी जाली है तो इसलिए इसको मोलते हैं इंफानाइट डिलूशन पानी इसमें मिक्स है दा मोलर कंडेक्टिविटी ऑफ इलेक्ट्रोलाइट कोई बीजो इलेक्ट्रोलाइट इसकी मोलर कंडेक्टिविटी है एक तरह से मोलर कंडेक्टिविटी इसको आपको सिंपल दो नमर में समझ आने नहीं वाली और लॉंग में आपको चाहिए तभी आपको एक तरह समझ आएंगी क्योंकि थोड़ा सा दिमाग खाने वाली यह एक तरह से चीज़ा हो सकती है 47 हमारा जाता है डिफाइन पोलेरोग्राफी इसको मैं थोटा डिटेल्स में लिख दिया क्योंकि आपको आगे समझ आता है तो इसको बोल्टामेटरिक उल्टेज को यूसरी इसके बारे में सुना ओगा जो मारे इंपोटनेंट भी है कई वार एक्जाम में यह मतला मोश्टी टाम में हमारा आता है यूनिट फिफ्ट के अंदर से तो इस वाले कुश्चन को आप डीटेज में भी जाके पढ़ लेना तो यहां पर यह क्या बोल रहे हैं कि यहां पर हम क्या करना है कोई भी जो हमारा केमिकल हो रहा है उसको पता लगा रहे हैं कि सिंपल यहां पर क्या है कि आपको यह कहानी अच्छे समझ आते हैं तो इसमें क्या हो रहा है कि इसमें करेंट फ्लो करना है कि यह चीज हमारे कुछ लॉंग में आपको समझ नहीं होगी क्योंकि इसके अंदर हमारे कुछ फॉर्मूला यह सब चीज है मतबंद मेंगा है कि जब इसके अंदर क्या कर रहे हैं इसको यहां पर क्या हो राए यहां पर हो रहा है कि अधि जो हमारे मर्करी के जो हमारे ज्रॉप है वह multi हैं यहां पर तो बोल्डेद अप्लाई करेंगे तो ड्रोपिंग मरकरी उसके जो साइद है उसके पर कितना करेंट फ्लो हो रहा है तो वह करेंट जो हमारे फ्लो हो रहा है। अपने करेंट फ्लो को यहां पर आइडेटिफाइए कर रहे हैं और करेंट हमारे जतना फ्लो होगा उतनी हमारी बेट होगी तो दौनों एक तरह से वह मतलब प्रोपेशनल है एक चीज़ हमको पता लग जाएगी दूसरे मॉटमेटिक पता कर लेते हैं तो यहां पर हम तो यहां हमारे चीज़ होते हैं कि जरूरी नहीं आप सारा कुछ लिख करी आदा हो कि थोड़ा बात आपका छूटी रहता है अब 48 कोशिन हमारा आता है इसमें चार्जिंग होता है तो इसमें आपको नाम बता दिये जिससे आपका रिवीजन होता है कभी आता है तो अप इनके बारे में लिखके आ सकते हो और यह वही करेंट है जो मैं यहाँ पर बोलगा कि बोल्टे सब्लाइ कर रहा है तो इनी करेंट की मद़़ से यहाँ पर करते हैं ठीक है चलिए अब मारा 49 कुशन आता है डिफाइंड कंडुक्टो में बत्री चिया है कि इसमें क्या कर रहे हैं उसमें हमारी कितनी प्रिद अब conductivity एक तरह से मारा करेंट को ही आप बोल सकते हो आप जैसे सिंपल आप लोगों ने कभी वह दिखा होगा कि जो पंखा चलता है तो पंखा में बोलता है यह क्अ क्या होता है एलेक्रिक एनरजी को अपने अंदर कंजियूम करके रखता है और वह एकदम क्या करेंगा एक त कर लेते उसको हम लोगो टॉच करते हैं घर करते हैं सॉलीशन में कि हमारे कितना कतर व्याइन मुव करते हैंग ऑन की सब्सकें हैती है यह सो कोई solution है इसमें दो इलेक्ट्रोड है तो हमारे केटाइन जो इसकी तरह मूव कर रहे हैं इसी की मदद से जानगी जो कितना कैसे मूव कर रहे हैं उनकी मदद से हम उसकी करता है और जो मोबिलीटी आइस के उन चीजों पर भी हमारे करता है तो यह थोड़ा समझ के होगे लॉंग में आप जाके देख लेना बागी अब हम लास्ट कोशन के अपने बात करते हैं वह हमारा डिफाइंड पोटेंसियोमेट्री तो पोटेंसियोमेट्री क्या होता है त तो मीजर। सब्सक्राइज अब इसमें हम जो पोटेंचीयल है उसका फे内र करते हैं किसी भी सौ्यूशन के व्राइज की फर कर्ने की थैन Breath of the treatment सोवी उसको पता किया किया तो प्रिंसिपल नेर प्याप अफ लेक्रोर सौलीशन मेंुर्टो को प्ले अमने तो यह क्या करेंगे करेंगे जो पोटेंटियल होगा तो अपर क्या होगा हमारे हो हों कैसे क्या होता है तो यह हमारे 50 तक के physics यहां पर हो गए है अब Test-Man च्शं के अब मिल चुका है सारे कि सारे सारे बारे में आजकी वीडियो में उत्र música अच्छी लगी अब वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरगों बताओ बागी कोई भी अगर डाउट से तो कमेंट करके फटाबाट पूछ सकते हो बागे इस वीडियो को लाइक करते हो लाइक एम रखते हैं 1000 लाइक कर देते हो तो बस मिलते हम आपसे बहुत जाए नेक्ट वीडियो में तब